नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृषभ राशि वालों, 2021 जाते हुए यानी दिसंबर 2021 और नए साल की शुरुआत जनवरी 2022, ये दो महीने आपके जीवन में ला रहा है बहुत बड़ा बदलाव। आइए जानते हैं विस्तार से। पहले बात करेंगे दिसंबर 2021 की। तो शुरुआत करते हैं आपके करियर से, लेकिन ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो दिसंबर का महीना वृषभ वालों के लिए मिला जुला हुआ है, क्योंकि इस जो दिसंबर का महीना है, जो पहला सप्ताह है, थोड़ा सा आपका विपरीत जाएगा, क्योंकि आपके जो राशि के स्वामी शुक्रदेव हैं आपके अष्टम भाव में हैं और जो मंगल देव हैं आपके रोग चोट ऋण कर्जे के भाव छठे भाव में हैं। तो ऐसे में कार्यस्थल पर कुछ ऐसी स्थितियां होंगी जो आपको थोड़ा तनाव बढ़ाएगा, आपके थोड़ी चिंताओं को बढ़ाएगा। तो ऐसे में अपने अंदर कॉन्फिडेंस कम महसूस कीजिएगा, तो जिससे कार्य क्षेत्र में आपका प्रदर्शन उतना अच्छा नहीं हो पाएगा। तो इस पर आपको ध्यान देना चाहिए। इस समय आप अपने अधीन कार्य कर रहे जो भी लोग हैं उनसे छोटे-मोटे विवाद झगड़े जैसी चीज़ें हैं, तो ऐसे में 8 दिसंबर तक जितना ज़्यादा आप धैर्य बनाकर रखेंगे, शांति बनाकर रखेंगे, उतना आप फायदे में रहेंगे। और शुक्र आपके भाग्य भाव यानी नवम भाव में विराजमान है, तो सकारात्मक बदलाव आएगा। तो शुक्र का स्थान परिवर्तन ये बताएगा कि आपको भाग्य का साथ कितना मिलेगा और आपके सीनियर का समर्थन आपको कितना मिलेगा। तो बड़े बुजुर्ग और जो आपके सीनियर हैं, वरिष्ठ हैं, उनसे अगर कोई सलाह मशवरा करके आप आगे बढ़ते हैं, अपने करियर को आवश्यक गति देते हैं, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बेरोजगार हैं तो इच्छानुसार नौकरी मिलेगी। ये समय खासकर आईटी, मैनेजमेंट, टीचिंग, इंश्योरेंस वगैरह के कार्य क्षेत्र से जो लोग जुड़े हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। हालांकि अगर आप व्यापारी हैं, पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो बढ़िया है। हालांकि छोटी दूरी की यात्रा वगैरह के भी योग हैं और लगातार प्रगति और धन भी आएगा। अगर आप कोई भी अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों से जुड़े हुए हैं तो थोड़ा सा अधिक आपको सावधानी रखनी है दिसंबर के महीने में। जानते हैं धन की स्थिति कैसी रहेगी ये 2021 का अंतिम महीने में। देखिए, मंगलदेव छठे भाव में है और इसके बाद सप्तम भाव में जाएंगे, तो आर्थिक स्थिति में उनके सप्तम भाव में जाने से सकारात्मक बदलाव आएगा। लेकिन कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपको सफलता दिलाएगा। अगर आप व्यापारी हैं तो आपके लिए लाभ भी देगा। लेकिन दूसरे सप्ताह में जो अष्टम भाव में बुध की उपस्थिति है, नवम भाव में शुक्र है, तो धन की मुश्किलों में आपको धन प्राप्ति की योग बनाएगा और मुश्किलें दूर होगी। पैतृक संपत्ति वगैरह भी अभी मिलेगा और भविष्य में भी आपको लाभ मिलेगा। वैसे शेयर मार्केट वगैरह से जुड़े लोगों को आकस्मिक धन लाभ होने के योग हैं। द्वादश भाव के स्वामी मंगल आपके सप्तम भाव में, ऐसे में दिसंबर के महीने में जीवन साथी पर अपनी आय का एक बड़ा हिस्सा खर्च कर सकते हैं।
जिससे बजट प्रभावित होगा। तो ऐसे में बेवजह खर्च करने से बचें। खर्चों पर अगर शुरुआत से ही आप कंट्रोल रखते हैं तो बढ़िया रहेगा। कुल मिलाकर दूसरे भाव पर गुरु बृहस्पति की दृष्टि है तो नियमित आय तो आपको करवाएँगे, लेकिन खर्चों के बीच संतुलन आपको बनाना होगा। स्वास्थ्य की बात करते हैं तो एक ये जो दिसंबर का महीना है, ये साल जाते जाते अष्टम भाव में जो शुरुआत में शुक्र हैं, आपके राशि के स्वामी हैं, थोड़ी समस्या देंगे शुरुआत में, और मंगल देव जो है वो छठे भाव में है, तो यकीनन आपको फिट रखने के लिए थोड़ा सा एक्टिव भी करवाएँगे, थोड़ा सा वर्क करवाएँगे। लेकिन जो मंगल, बुध और शुक्र है ना, ये तीनों ही आपको जीवन को प्रभावित कर रहे हैं। ऐसे में स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं में आपको राहत मिलेगा, लेकिन इसके बावजूद थोड़ा सा पेट या पेट के नीचे का जो एरिया होता है ना, इसका आपको ख्याल रखना है। थोड़ा सा दर्द वगैरह हो सकता है, तो खान पीन पर कंट्रोल रखें। अब ये सर्दियों का मौसम है, ऐसे में पानी वगैरह खूब पिएं, नियमित रूप से लिक्विड डाइट लें। अब यहाँ पर देखिए, आप सूर्य आपके अष्टम भाव में, यकीनन आपके लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता आपका उतना अच्छा नहीं है, इसलिए नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। तो ऐसे में जैसे ब्लड प्रेशर लो होना, ज़्यादा तला मसालेदार खाना वगैरह मत खाइए, और इस समय जितना ज़्यादा हो आप पानी पीजिए, मुंह और आँख दोनों का ख्याल रखिए, आँखों को ज़्यादा कष्ट मत दीजिए, टेलीविज़न मोबाइल वगैरह से थोड़ा सा दूरी बनाए रखें, क्योंकि सूर्य यहाँ कमज़ोर है, तो अपने ऊपर ध्यान रखें। आइए जानते हैं आपके प्रेम और वैवाहिक जीवन के बारे में। तो देखिए, दिसंबर के महीने में प्रेम जीवन तो अच्छा है, क्योंकि मधुरता आएगी, रिश्तों को आप समझेंगे, आप आगे बढ़ना चाहेंगे, और कभी-कभी स्वभाव में थोड़ा सा कठोरता या असुरक्षा की भावना है, तो यहाँ पर थोड़ी सी तकरार होगी। तो ऐसे में इन चीज़ों से, तकरार से बचिए। अगर आप अविवाहित हैं, संभव है अच्छा प्रस्ताव आपके जीवन में आए, आपको अच्छे प्रस्ताव मिले, और शादी के बंधन में बंधना भी आपके लिए बढ़िया रहेगा इस समय हालांकि। लेकिन शादीशुदा ज़िंदगी में शुरुआत में जीवन साथी के स्वास्थ्य में निगेटिव प्रभाव दिखता है, जो आपकी चिंताओं को बढ़ाएगा, और वैवाहिक जीवन एक सकारात्मक दिशा में इसके बावजूद आपका आगे बढ़ेगा। पर यहाँ पर मंगल ये बता रहा है कि जीवन साथी प्रेम और स्नेह की प्राप्ति उनसे है, लेकिन पद प्रतिष्ठा भी आपको मिलेगी, खुशी अनुभूति होगी। हालांकि मंगल का आपके सप्तम भाव में होने से आप दोनों के बीच अहंकार का टकराव होगा। विवाह स्थान पर मंगल बैठ गया है तो गर्मी देगा, ऊर्जा देगा, गलतफहमी देगा, सावधान रहें, मर्यादित व्यवहार करें। और यहाँ पर काल पुरुष कुंडली कहती है कि मंगल आपके द्वादश भाव के स्वामी भी होते हैं, तो ऐसे में जीवन साथी को किसी सुंदर या मज़ेदार यात्रा वगैरह पर आप जा सकते हैं, आपके रिश्तों के लिए अच्छा होगा। अगर हम पारिवारिक जीवन की बात करें तो बुध आपके दूसरे भाव के स्वामी हैं और जो कि परिवार का भाव है, ऐसे में उनका सप्तम भाव में आने से अपनों का साथ मिलेगा। लेकिन बुध आपके जैसे ही अष्टम भाव में जाएंगे और धन भाव को दृष्टि करेंगे तो इसमें अपनों का प्रेम आपको प्राप्त होगा। बीच बीच में सूर्य मंगल थोड़ा सा वाणी में कठोरता देगा। लग्न में राहु भी बैठे हैं, तो ऐसे में क्या होगा, पिता के साथ रिश्तों को थोड़ा और बेहतर कीजिए, अपनी चिंता को वृद्धि होने मत दीजिए। और दाम्पत्य जीवन में संतान की उन्नति है, जो आपको सुकून देगा। अगर इसमें कोई प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, तो इसमें कुछ भी मत कीजिए। बहुत आवश्यक हो तो अपनों से, बड़ों से सलाह लेकर ही आगे बढ़ें। उपाय के तौर पर क्या करेंगे, अपने राशि के स्वामी को थोड़ा मजबूत करें। ओम सुम शुक्राय नमः रोज सुबह यानी भोर के समय जप करें या फिर रात में सोने के पहले। और दूसरा, इस समय नियमित रूप से आप इत्र लगाएं माँ लक्ष्मी को अर्पित करने के बाद, अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं जनवरी 2022, नया साल आपके जीवन में कितनी खुशियां लेकर आ रहा है। तो जनवरी 2022 होगा बहुत बड़ा बदलाव, क्योंकि देखिए वृषभ वालों, शुरुआत में छोटी मोटी समस्या तो है, क्योंकि पुरानी बातें आपको टेंशन देगा और इस समय सभी से सामंजस्य बिठाने में थोड़ी बहुत समस्या है, हो सकती है किसी से नाराज़गी हो, किसी बात पर अहंकार को अपने ऊपर हावी ना होने दें, क्योंकि हो सकता है किसी को आपकी बातें बुरी लग जाए, उनसे खुलकर बातें करें, लेकिन धैर्य से भी काम लें तो अच्छा है। यदि आप व्यापारी हैं तो यहाँ पर मंगल भारी है, सप्तम भाव में मंगल बैठा है मांगलिक दोष बनाकर, तो व्यवसाय में पुराने समझौते टूट सकते हैं, ध्यान रखें। बाजार को लेकर थोड़ा सा नकारात्मक छवि दिख रहा है, इसका भी ध्यान रखें। कहीं से कोई लोन लिया है तो समस्या हो सकती है, ध्यान रखें। जो लोग जॉब करते हैं, यात्रा वगैरह के योग है, सावधानी रखना है। लेकिन आपके जो सहकर्मी हैं वो कहीं आपका अहित तो नहीं कर रहे हैं, कहीं काम में अड़चने तो नहीं डाल रहे, इसका भी ध्यान रखना होगा। किसी से भी मत उलझिए। विद्यार्थी हैं, करियर को लेकर सीरियस हो जाइए, संतुष्ट होंगे। वैसे तो आप कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं खासकर, तो आपको उसमें सफलता मिलेगी। और इस समय अगर हम लव की बात करें जनवरी 2022 की, देखिए अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्लान बनाएंगे और छोटे-मोटे मतभेद हैं, कोई खास टेंशन नहीं है, लेकिन सिंगल हैं तो आपके जीवन में कोई दस्तक दे सकता है। पर जल्दबाजी में कुछ भी करने से बचिएगा। स्वास्थ्य की बात करें तो थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, शरीर में सुस्ती है, आलस्य है, लेकिन कोई खास बड़ा नहीं है, पर हाँ थोड़ा सा आप पौष्टिक आहार ले सकते हैं, आपके लिए उत्तम रहेगा। वैसे सर्द की मौसम है तो थोड़ा सा धूप वगैरह का आनंद आप ले सकते हैं। तो वृषभ वालों के लिए नए साल का जो पहला महीना है, पदोन्नति, सैलरी में इजाफा दोनों ही आपको देगा, पर थोड़ा सा धैर्य बना के साथ आपको आगे बढ़ना होगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और ये वर्ष 2021 की तुलना में ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आप लाभ जरूर कमाएंगे। तो हम फिर मिलेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे आपके बारे में और विस्तार से जानेंगे कि जनवरी के महीने में और क्या होने वाला है। अभी आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।